Hey guys, this is your brother Ritik Meghwani, welcome back to my YouTube channel. Guys आज हम लोग बात करने वाले हैं KIIT के बारे में। काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी पिछले कुछ दिन से कि भैया KIIT की लास्ट डेट आने वाली है फ़ी पेमेंट की, भैया हमें इस पर रिव्यू चाहिए। तो मैंने कहा यार इस पर एक रिव्यू बना देते हैं। तो आज हम लोग यार इसके A to Z बातें कवर करेंगे, इसके placement, Fee structure, क्या भैया 20 लाख रुपए इस कॉलेज में इन्वेस्ट करना सही है, भैया KIIT की कॉलेज लाइफ कैसी है, भैया मुझे सी एस I T मिल रही है मुझे लेना चाहिए कि नहीं, भैया मुझे नीचे की ब्रांचेस मिल रही है मुझे लेना चाहिए कि नहीं, सारी बातें कवर करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं, हम लोग काफ़ी सारे college reviews कवर करते हैं यार, ऑलरेडी हम काफ़ी सारे कवर कर चुके हैं एंड फ्यूचर में आपको काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार उसे सब्सक्राइब कर दो, काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ बनाते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अब गाइस जल्दी से इसका एक ओवरव्यू ले लेते हैं। उससे पहले गाइस मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करना चाहता हूँ। पिछले यार काफ़ी दिन से चैनल पे काफ़ी दिक्कतें आ रही थी, ठीक है, मतलब पिछले 15 से 16 दिन हो गए हमने यार कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी, है ना। हमारे चैनल पे यार टोटल 3 स्ट्राइक हो गई थी मेरे ख्याल से, ठीक है, और 3 स्ट्राइक होने पे चैनल डिलीट हो जाता है। बड़ी मुश्किल से यार चैनल वापस आया है, ठीक है, हम अपलोड कर पा रहे हैं, ठीक है। मतलब कुछ ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं कभी-कभी जो कि हम शायद ध्यान नहीं देते हैं, है ना। आप लोगों को बेस्ट कंटेंट देने के चक्कर में थोड़ी बहुत गलतियाँ हो गई थी, तो हो सकता है यार आने वाले टाइम में हम कुछ वीडियोस को डिलीट करके एंड री अपलोड करें। तो मेरी आपसे एक ही इच्छा है कि आप उन वीडियोस को भी यार बहुत अच्छे से सपोर्ट करना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको एक दूसरे चैनल का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, उसको यार सब्सक्राइब करके रख लो, अगर बाय चांस कभी इस चैनल को कुछ होता है तो हम वहाँ पे वीडियोस को अपलोड कर सकें, ठीक है। तो बस यार यही है, थोड़ा सा उसको सब्सक्राइब कर लेना। बाकी वीडियो को यार स्टार्ट करते हैं जल्दी से। तो 1992 में कॉलेज बना था, काफ़ी पुराना कॉलेज है। लोकेशन की बात करें तो भुवनेश्वर उड़ीसा में आपको ये कॉलेज देखने को मिल जाता है। इंस्टीट्यूट टाइप प्राइवेट कॉलेज है। कैंपस एरिया की बात करें गाइस तो 700 एकड़ में इसको बनाया गया है, मतलब काफ़ी बड़ा कैंपस है एंड काफ़ी ग्रीन कैंपस है यार। मतलब अगर आप कैंपस में जाओगे तो आप एकदम मज़े आ जाएंगे। और यार इसमें इंजीनियरिंग के साथ साथ काफ़ी सारे कोर्सेज ये प्रोवाइड कराता है। रैंकिंग की बात करें गाइस तो 42 इसको इंजीनियरिंग में एनआरएफ दी गई है, 44 इसको ओवरऑल कैटेगरी में यहाँ पे रैंकिंग मिली हुई है, तो रैंकिंग काफ़ी अच्छी है। कनेक्टिविटी की बात करें गाइस तो 13 किलोमीटर दूर आपको एयरपोर्ट मिल जाता है, 11 किलोमीटर दूर आपको भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन मिल जाता है, तो कनेक्टिविटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है। फीस स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं गाइस तो KIIT यार थोड़ा सा महंगा कॉलेज है, ठीक है, मतलब काफ़ी ज़्यादा महंगा है। 3.5 लाख के आसपास आपकी पर ईयर की सिर्फ और सिर्फ ट्यूशन फीस रहती है। अगर मैं हॉस्टल की बात करूँ यार तो 60,000 से 1,20,000 तक आपकी वेरी करती है हॉस्टल फ़ी, जिसमें AC, non AC, single, double, triple room type के रूम रहते हैं। और इसमें आपका एक 75,000 एक्स्ट्रा रहता है, ठीक है, जो कि आपको वन टाइम पे करना पड़ता है एडमिशन के टाइम पे, जिसमें आपकी काउंसलिंग फ़ी होती है, रजिस्ट्रेशन फ़ी होती है, आपको एडमिशन किट मिलती है, लैपटॉप वगैरह मिलता है, आपको ब्लेजर मिलता है, तो उसकी यहाँ पे वन टाइम यहाँ पे फ़ी चार्ज करते हैं 75,000 के आसपास। हॉस्टल में भी आपकी वन टाइम फ़ी रहती है 15,000, जो कि आपको एक बार पे करना पड़ता है। और भी यहाँ पे थोड़े बहुत और यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्जेस रहते हैं, आपके एग्जामिनेशन फ़ी रहती है हर साल। तो अगर मैं टोटल बात करूँ गाइस तो आपकी 17.3 लाख से लेकर 20 लाख तक ये फ़ी वेरी करती है। इसमें आपके हॉस्टल के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप थोड़ा सा कम बजट वाला हॉस्टल लेते हैं तो 17.3 लाख रहती है आपकी फ़ीस, अगर आप थोड़ा सा अच्छा हॉस्टल लेते हैं तो 20 लाख तक भी आपकी फ़ीस चली जाती है। स्कॉलरशिप की बात करें गाइस तो काफ़ी तरीके की स्कॉलरशिप है। अगर आपकी पेरेंट इनकम कम है तो भी आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल सकती है। यहाँ पे अगर आपकी K I I T double E में 1000 से अंदर रैंक है तब भी यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है।
यहाँ पे बात करेगा इस मोड ऑफ एडमिशन की, तो बीटेक के लिए आपको इसका खुद का जो एग्जाम होता है के आई I T double E वो देना पड़ता है। अगर B B I, B C A, M tech और M C M B A करना चाहते हैं तो उसके लिए भी खुद का एग्जाम कराता है। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें गाइस तो बिल्कुल फ्री है, ठीक है, कोई भी इसको फ्री में भर सकता है और एग्जाम दे सकता है, ठीक है। कोर्सेज ऑफर्ड की बात करें गाइस तो बीटेक में आपके काफ़ी सारी ब्रांचेस है, कंप्यूटर साइंस है, उससे रिलेटेड आपको काफ़ी स्पेशलाइजेशन मिल जाती हैं। ऑटोमोबाइल आप देख सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे गाइस बात करें तो काफ़ी यार मेरे पास पिछले एक हफ्ते से करीबन यहाँ पे बहुत सारे इंस्टाग्राम पे डीएम आ रहे थे कि भैया के आई I T के बारे में बताओ, तो क्या मुझे कंप्यूटर साइंस मिल रही है, लेना चाहिए, आईटी लेना चाहिए कि नहीं। तो यार मैं आपको एक यहाँ पे सिंपल बात बताऊंगा, अगर आपको प्लेसमेंट के हिसाब से सोचना है तो आपको टॉप थ्री ब्रांचेस के अलावा नहीं सोचना है, ठीक है, क्योंकि फीस काफ़ी ज़्यादा है यार, फिर आपकी प्लेसमेंट जो है ना वो नीचे वाली ब्रांच में आप सफ़र करते हैं, ठीक है। अगर आप जैसे ले रहे हैं यहाँ पे नीचे वाली कोई भी ब्रांच ले रहे हैं, केमिकल ले रहे हैं, तो यहाँ पे प्लेसमेंट्स उतने अच्छे नहीं मिलेंगे आपको। लेकिन अगर आप सीएस और आईटी लेते हैं तो आपको यहाँ पे काफ़ी डिसेंट पैकेज देखने को मिल जाता है। अगर हम यहाँ पे और अच्छे से प्लेसमेंट को देखें तो चार हज़ार से ज़्यादा यहाँ पे टोटल जॉब ऑफर्स थे, सोलह से ज़्यादा कंपनीज थी जो कि दस लाख से ऊपर का पैकेज यहाँ पे दे रही थी। हाईएस्ट पैकेज तीस लाख था जो कि अमेजॉन ने दिया था। यहाँ पे बात करें इस टॉप थर्टी टू परसेंट बच्चे जो थे उनको सिक्स पॉइंट फाइव लाख का एवरेज पैकेज यहाँ पे है। अब ये टॉप थर्टी टू परसेंट है, यहाँ पे सारे बच्चों का एवरेज पैकेज नहीं बताया है, लेकिन हम भी बहुत चतुर हैं, हमने ढूंढ निकाला है। पाँच से साढ़े पाँच लाख तक यहाँ पे एवरेज पैकेज होता है, ठीक है, के आई I T का। और हम लोग देखें गाइस तो जो ज़्यादातर कंपनीज रहती हैं ना वो रेंज करती हैं पाँच लाख से छः लाख के बीच में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एटी फाइव कंपनीज थी वो आई थी यहाँ पे पाँच लाख के आसपास पैकेज देने के लिए, ठीक है। और हम लोग बात करें मीडियन पैकेज की तो ये साढ़े चार लाख के आसपास हमको देखने को मिल जाता है। एंड हम बात करें सीएस की तो कंप्यूटर साइंस का छः लाख के आसपास एवरेज पैकेज है। तो मैं आपको यही बताऊंगा, अगर आपको टॉप ब्रांचेस मिलती है यार तभी इसके बारे में सोचना, ठीक है। अगर आपको नीचे की ब्रांच मिलती है तो मैं एज अ भैया आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, बाकी आपकी इच्छा है। यहाँ पे बात करें गाइस तो प्लेसमेंट में काफ़ी कंपनीज ऐसी हैं जो कि दस लाख से ऊपर के देती हैं, सोलह के आसपास कंपनी है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे मेहनत ज़्यादा लगेगी। सेकंड, यहाँ पे काफ़ी सारी मास रिक्रूटर आती हैं जो कि एक डिसेंट मास रिक्रूटर होती हैं, जो कि आपकी साढ़े तीन लाख से लेके छः लाख के बीच में पैकेज देती हैं। ज़्यादातर पाँच से छः लाख के बीच में यहाँ पे आपको पैकेज मिलता है। अगर मैं कौन सी कौन सी मास रिक्रूटर आती हैं, विप्रो, कॉग्निजेंट, इन्फोसिस, असेंश्योर जैसी कंपनी आती हैं। अगेन मैं यही बोलूँगा कि कॉलेज अच्छा है यार, आपको पढ़ाई के लिए काफ़ी बेटर है, मतलब आपको अकेडमिक्स वाइज देखें तो काफ़ी बढ़िया कॉलेज है, कैंपस मिलता है, सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती हैं। बस यही है कि आपको टॉप थ्री टॉप फोर ब्रांचेस मिलती है तब आप इसके बारे में सोच सकते हैं। चौदह सौ से ज़्यादा यार यहाँ पे कंप्यूटर साइंस की सीट्स हैं, अगर मैं सारी स्पेशलाइजेशन को मिला के देखूँ तो, ठीक है। तो ये भी यार एक थोड़ा सा बड़ा नंबर है। हॉस्टल्स की बात कर लेते हैं गाइस, तो यहाँ पे इसको जल्दी से ख़त्म करेंगे। टोटल यार दस बॉयज़ हॉस्टल है, पाँच गर्ल्स हॉस्टल हैं, सेपरेट है, ठीक है, बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए। ये ये नई बात थोड़ी है यार, ये तीस परसेंट के आसपास जो हॉस्टल है वो एयर कंडीशन है, मतलब आपको यहाँ पे एसी नॉन एसी हर टाइप का हॉस्टल मिल जाता है।
यहाँ पे सिंगल, डबल, ट्रिपल तीनों शेयरिंग रूम मिल जाते हैं आपको। हॉस्टल्स में यार आपके कैंटीन्स हैं काफ़ी सारे, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें तो फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे एक अलग हॉस्टल है, ठीक है। हर हॉस्टल में आपको एक रीडिंग रूम मिल जाता है, एक कॉमन रूम मिल जाता है, फ्री इंटरनेट अवेलेबल है। फैसिलिटी यार आपको इंडोर आउटडोर दोनों यहाँ पे मिल जाती है हॉस्टल के आसपास। हॉस्टल्स यार काफ़ी डिसेंट है, मतलब जैसे प्राइवेट कॉलेज में सब में देखने को मिलते हैं बस वैसे ही। डाइनिंग फैसिलिटीज़ की बात करें गाइस तो क्वालिटी वाइज फूड काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। ऑल दो आप टेस्ट में यहाँ पे बोर हो ही जाओगे कुछ टाइम में। वेज एंड नॉन वेज दोनों अवेलेबल है। तीन बार यार आपको वीक में यहाँ पे नॉन वेज मिल जाता है, अगेन अच्छी बात है। फूड की बात करें तो यार काफ़ी अच्छा बताया गया है, क्लीनलीनेस वगैरह आपकी प्रॉपर रहती है यहाँ पे। यहाँ पे काफ़ी सारे यार वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको रेस्टोरेंट्स मिल जाते हैं, जैसे डोमिनोज हो गया, पिज़्ज़ा हट हो गया, सबवे हो गया। खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं है। सात सौ एकड़ का कैंपस है, अपने आप में एक छोटी सी आप दुनिया समझ सकते हो, ठीक है। आपको बाहर जाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है। लाइब्रेरी की बात करें गाइस तो के आई I T की लाइब्रेरी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें बेस्ट थिंग्स के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक काफ़ी शानदार कैंपस मिल जाता है, पूरा लश ग्रीन कैंपस है आपका, ठीक है। प्रोफेसर्स यार काफ़ी अच्छे बताए गए हैं के आई I T के, काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। यहाँ पे बात करें तो सोसाइटीज़ एंड क्लब्स काफ़ी सारे हैं, ठीक है। सीनियर्स काफ़ी बढ़िया हैं, ये यार सब कॉलेज में होता है। बाकी बात करें तो अटेंडेंस का यार यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट बोला जाता है। बाकी अगर आपकी टीचर के साथ अच्छी बनी हुई है, ठीक है, तो इतना ज़्यादा मेजर इशू नहीं है। हॉस्टल्स वगैरह काफ़ी अच्छे से यहाँ पे मेंटेन्ड है। और बात करें गाइस तो यहाँ पे वीकेंड में आप भुवनेश्वर को एक्सप्लोर कर सकते हैं, ठीक है। स्पोर्ट्स फैसिलिटी गाइस काफ़ी शानदार स्पोर्ट्स फैसिलिटी है। हम लोग डिटेल में बात करेंगे कौन से कौन से स्पोर्ट्स हैं। प्लेसमेंट एंड इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं कॉलेज में। इन शॉर्ट बात करें तो काफ़ी बढ़िया आपकी कॉलेज लाइफ गुजरती है, ठीक है। अगर आपको प्लेसमेंट पर्सपेक्टिव से सोचना है तो आपकी टॉप ब्रांचेस होना ज़रूरी है, ठीक है। कौन की बात करें गाइस तो फीस काफ़ी ज़्यादा लगी मुझे, ठीक है। सत्रह से बीस लाख रुपए, मतलब थोड़ा सा हायर साइड में फ़ीस है। स्टूडेंट इंटेक यार थोड़ी सी ज़्यादा मैं बोलूँगा क्योंकि यहाँ पे तीन हज़ार से चार हज़ार के आसपास बच्चे हैं टोटल सारी ब्रांचेस में मिला के। स्पोर्ट्स की बात कर लेते हैं गाइस तो टोटल पंद्रह स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हैं के आई I T में। अगर आप स्पोर्ट्स फ्रीक हैं तो यार काफ़ी मज़ा आने वाला है आपको। कौन से कौन से स्पोर्ट्स हैं तो यार यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। मतलब स्विमिंग पूल है आपका यहाँ पे, बाकी जितने भी यार आप नाम बोलो आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। जिम की बात करें गाइस तो काफ़ी अच्छी जिम अवेलेबल हो जाती है, जिसमें आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन फ़ी देना पड़ता है आठ सौ रुपये, बाकी तीन सौ रुपये महीने के हिसाब से काम चल जाता है। काफ़ी सारे क्लब्स एंड सोसाइटीज़ आप देख सकते हैं यार, एक एक पढ़ के बोर हो जाओगे आप, ठीक है। ओवरऑल बात करते हैं गाइस के आई I T के बारे में तो यार अगेन मैं यही बोलूँगा कि अगर टॉप ब्रांच मिलती है सी एस I T तो ले सकते हो, प्लेसमेंट वाइज अच्छी है सी एस I T, ठीक है। आपका छः लाख के आसपास कंप्यूटर साइंस का एवरेज पैकेज है। अगर मैं ओवरऑल एवरेज पैकेज की बात करूँ तो पाँच से साढ़े पाँच लाख के बीच में वेरी करता है। मीडियन पैकेज साढ़े चार लाख रुपये है। कैंपस काफ़ी बड़ा है, कॉलेज लाइफ काफ़ी बढ़िया जाएगी, ठीक है। बस एक ही शर्त है, अगर आपको टॉप थ्री टॉप फोर ब्रांचेस मिलती है तभी आप इसके बारे में सोचना, नीचे की ब्रांचेस प्लेसमेंट पर्सपेक्टिव से अच्छी नहीं है, ठीक है। बाकी कॉलेज में आपकी पढ़ाई वगैरह काफ़ी बढ़िया होगी। तो गाइज़ ये था आज का वीडियो, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो कमेंट में पूछ सकते हो, कमेंट कर दो फटाफट कौन से कौन से college reviews चाहिए, ठीक है, ताकि हम यार उस पर रिसर्च चालू कर सकें, ठीक है। और यार काफ़ी लोग कमेंट करते हैं तो उनकी भी रिसर्च चालू हो रही है, ठीक है। अब एक वीडियो को बनाने में यार सात दिन लगते हैं टोटल, पीडीएफ बनाओ, रिसर्च करो, ठीक है, दो तीन लोगों से चेक कराओ, तो इसलिए यार वीडियो थोड़े से लेट आते हैं। बनाने को कुछ नहीं यार, इंटरनेट से उठा के मैं भी हर दिन एक वीडियो डाल दूँ, कोई मतलब नहीं है। तो इसीलिए यार अच्छा कॉन्टेंट देना है तो थोड़ा सा आपको भी इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से यार सपोर्ट करो चैनल को, अगर आगे से यार हम भी कोशिश करेंगे कि बेस्ट कंटेंट दे आपको। इसी के साथ यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, peace out.